एक एक तस्वीर आप तक पहुचा रहा है, लेकिन बड़ी बात ये है कि तालिबान जहां अफगानिस्तान पर धीरे धीरे पैर पसार रहा है, कब्जा जमा रहा है, वहीं पाकिस्तान के प्रधान मंतरी इमरान खान सब के सामने तो ये कहते है कि तालिबान को समर्थन नहीं, लेकिन किस तरह से पाकिस्तान लगातार तालिबान का समर्थन कर रहा है उसकी बड़ी गवाही आज आपको महाभारत में दिखाऊंगी क्योंकि आतंक का समर्थन लगातार पाकिस्तान करता आया है चीन और पाकिस्तान किस तरह से अफगानिस्तान में तालिबान का साथ दे रहे हैं इसी पर कर रहे हूं आज की महा भारत पहले ये रेपोर्ट देखे तालिबान का नर संहार इम्रान मददकार पाकिस्तान आतंक फ्यलाए इम्रान जुटलाए तालिबान का मददकार अफगान को धमकी तालिबान खान का जूट बेनकार आतंक का साथ सच से आघाग अगरिस्तान में तालिबान कोनी आतंक बचा रहा है अगरिस्तान के कोने कोने में तालिबानी आतंक योने देहशत बचा रखी है तालिबान की इस कुरूरता में पाकिस्तान पूरी मेहनत के साथ उसका साथ दे रहा है अफगानिस्तान में खून खराबे और तालिबान की मदद के लिए पाकिस्तान ने 10,000 लड़ा के अफगानिस्तान भेजे है यारोप खुद अफगानिस्तान के राश्टमती अश्रफ गनी ने पाक स्टाइब अश्रफ गनी ने कहा कि पाकिस्तान ने तालिबानियों की मदद करने के लिए अफगानिस्तान में 10,000 जिहादी लडा के भेजें इंटेलिजेंस सिस्टमेट इंडिकेट इंफ्लॉक्स अफोवर 10,000 जिहादी फाइटर्स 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 पाकिस्तान की वायुसेना पर ऐसे ही आरूप लगा चुके हैं अफगानिस्तान सरकार खुल कर कहती आई है कि तालिबान पाकिस्तान के आतंकियों के साथ मिलकर अफगानी सेना से जंग लड़ रहा है पाकिस्तानी सेना और कूफिय एजिंसिया अफगानिस्तान में सक्री अभी है लेकिन जिस तरह से चोर कभी नहीं कहता कि चोरी उसी ने की है उसी तरह पहले पाकिस्तान के विदेश मंत्राले ने और फिर खोद इमरान खान ने बेगुनाही का रोना पीटना शुरू कर दिया I came to Kabul Why would I come to Kabul if I was not interested in peace The whole idea was that we, that you should have look upon Pakistan as a partner in peace And I feel really disappointed that we have been blamed for what is going on in Afghanistan Imaran सच से भला जितना वच्टे रहें लेकिन उनके ये मानने या ना मानने से सच बदह नहीं सकता Imaran से जब तालिबान को लेकर रिष्टों के बारे में पूछा तो पल्ला जहारते भागते हुए नजर आए सच तो ये है कि Imaran ने जब से पाकिस्तान की कुर्सी सम्हाली है पाकिस्तान में आतंक का ही राजरा है पाकिस्तानी वायूसेना की चेतावनी इस बात को और पुखता कर देती है पाकिस्तान की वायूसेना खुल कर तालिबान की बदत कर रही है और अफगान की वायूसेना को धमकी दे रही है गुरुवार को पाकिस्तानी वायूसेना ने तालिबान के चेकानों पर हमले की तैयारी कर रहे अफगान ऐपोस के A-29 लड़ाको विमानों को चैताव नी दी पाकिस्तान के बॉडर पर स्थिर्ड स्बिन oneself डॉक में अफगानी सेनcuss तालिबान के ठिकानों को निस्तानाबूत करनें जा रही लेकिन पाकिस्तानी एरफोस ने अवगान एरफोस केड़ेट नई लडाकों वेद्वरी विमानों को खदेर को खड़े डियां ख़रिंद की आ अट मियांसικά एंक अड्विया इट बरीयाodicated manipulating अड़ हाई अपना डिया। लड़ आ है अफगे अफगानिस्पातीश लोगों का मनrut长 में ले जैगा। तालब कभी भी नहीं कर सकता का अफगानिस्टान को टेख औवर करे श कुट्ट सवाल ये कि आतंक के खात्मे में मदद करने की बजाए इम्रां खान और पाकिस्तान सब्सभीकर करना कब सीखेंगे सवाल ये भी कि पाकिस्तान तAlibane की मिली भगत में चीन का कितना हाथ है और आज महाभारत में मैं जो सवाल पूछ रही हूँ वो ये तालिबान का हाथ चीन पाकिस्तान साथ क्योंकि आज मैं वो गवाही भी दिखाऊंगी सुबूत दिखाऊंगी किस तरह से पाकिस्तान का समर्थन तालिबान के साथ है कालिबान का नर्चंगार, इम्रान है, मददगार, भले ही कुछ कहें, लेकिन तस्वीरे कुछ और ही बया कर रही है, पाकिस्तान आतक फेलाए, इम्रान क्यों से जुटलाएं सवाल आज पूछ रही हूँ कि किस ने खोली इम्रान की पोल, क्योंकि अभी तस्वीरे आप देखेंगे, सवाल पूछ रही हूँ कि सज सब कब सुईकार करेंगे, इम्रान खान, मेरे साथ जो महमान जुट रहे हैं महाभारत में, उनका परिचे आप से कराऊंगी, मेरे साथ पांच झुट रहे हैं, अब्दूल समद याकूब, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के प्रवक्ता है, और साथ ही मेरे साथ जुट रहे हैं पतरकार जावेद गणवरी सब्सक्राइब से बहुत-बहुत स्वागत आप सभी का और मैं आपको बता दू कि रिपब्लिक भारत आप से जुड़े हर मुद्टे के लिए आवाज उठाता है तो आप भी अपनी आवाज उठाएं और रखे अपने विचार अपनी भाशा में कूअप पर रिपब्लिक भारत अब जाती हूं सबसे पहले पाकिस्तान और पाकिस्तान और अफगानिस्तान का वो बॉर्डर जिसके पास आपको पाकिस्तान के जंडे के साथ साथ तालिबान का जंडा नजर आएगा क्योंकि यह वो इलाका है जिसको तालिबान ने जिस पर कबजा किया और तालिबान कहता है क पर इसी border के इलाके को Taliban ने अपने कबजे में किया है अब पाकिस्तान ने जब यह हुआ Taliban ने कबजा किया border पर तो Pakistan ने क्याक है वह भी आपको दिखाती हूँ पाकिस्तान ने सीधे सीधे कहा कि क्योंकि तालिबान ने कबजा कर लिया बॉर्डर पर तालिबान की एंट्री पर रोक लगा दी गई है हम तालिबान को पाकिस्तान की एंट्री नहीं करने देंगे क्योंकि इस बॉर्डर से अफगानिस्तान पाकिस्तान के बीच लोग जाते थे लेकिन बॉर्डर अब पाकिस्तान ने सील कर दिया पाकिस्तान कह रहा है कि सीमा पर जो गेट है उसे बंद करने का एलान किया यानि कि अब बॉर्डर के इधर उधर नहीं जा पाएंगी यह इसले किया गया अधिकारी रूप से ओफिशल रूप से यह कहा गया कि जिस्ते तालिबान के लोग ना घुस्पाएं सीमा पर गेट ब लांकि कि आफिक्स अटाई है तस्ओीरे मैं दिक रही हूं पाकिस्तान के पाकिस्तान के वह इलाके जहां पर सब्दमीर毫 जहां जै और यह तरि आरह और और पाकिस्तान के लोग किस तरह से बता रहे हैं कि पाकिस्तान के लड़ाकों को अंबुलेंस में अस्पतालों में इलाज के लिए ले जाय जा रहा है जो अंबुलेंस आप देख रहा है इसक्रीन पर इन अंबुलेंस में ले जाय जा रहा है तालिबान के लड़ाकों को जो घायल हुए हैं वहाँ पर जंग करते हुए अफगान फोर्स से उन्हें एंबुलेंस में ले जाए जा रहा है और तस्वीरे आप देखिए तालिबान के जंडे हाथ में लिये हुए ये लोग पाकिस्तान भर में आपको नज़र आंगे तस्व तालिबान का राज है ये अफगानिस्तान नहीं है ये पाकिस्तान है और पाकिस्तान में तालिबान के जंडे लिए ये तालिबानी लड़ाके घूम रहे है पाकिस्तान में और ये पाकिस्तान में रहने वाले लोगों नहीं तस्वीरे ट्वीट की है उसकी जानकारी दिये अब मैं आपको दिखाती हूँ दूसरी तस्वीर अफगानिस्तानी सेना ने जिन पाकिस्तानी लड़ाकों को पकड़ा यानि कि पाकिस्तान के तरफ से जो तालिबानी अफगान बॉर्डर में आए और महा पर लड़ रहे है तालिबानी तालिबान के साथ अफगान सेना के ख ने उनके चेहरे दिखा रहे हैं। यह तस्वीरे भी मैं आपको दिखा रही हूँ। पाकिस्तान से आये तालीबानी लड़ाकों को किस तरह से आफगानी सेना ने पकड़ा है। ये दूसरा सुबूत मैंने आपको दिखाया, वहीं तीसरा सुबूत, जो पाकिस्तान की संसद से आवाद गुंजी है, वो अब आपको सुनवाती हूँ, पाकिस्तानी संसद में कैसे इमरान खान के उस जूट का परदा फाश हुआ है, इमरान खान के उस जूट का परदा फा के जूट का पर दाफाश उन्हीं की संसद में पाकिस्तान के नेताश न कर दिया वो तस्वीरे आपको दिखा क्यों? इमरान खान की बात पहले आप तो सुनाती हूं उसके बाद उनके संसत की बात सुनाओंगी जो संसत खुल कर कह रहा है के इमरान खान जूट बोल रहे हैं कैसे वो तालिबान की मदद कर रहे हैं सुनिये जरा और ह aurait उन्य खूशूरान के जैंडब को वाहिसा कि तर रावाद था साफ कान्स हम रावादे, यह प्राव में आपड़ाय में तरहना केत्था कार्या स्काहिस्तान, कि दिए जी क्वेड् दॉवर्वाद्टेब जाते । 70,000 casualties in the last 15 years the last thing Pakistan wants is more conflict this is just like invading this is just like you are in a country in a country this is just like this is just like in the government state you are here support in the past one of the people a government a government that our government our government our government this is a video which is in the country in the world these people are in the Taliban that we have in Afghanistan this is a video in the region in the country this is a video in the country a government they receive a and they also get in the country in the country in the country then we say that the country says has been and when we say that the country is talking about what we say in Afghanistan there is no our favorite it is and the one one favorite that we do तो आपने सुना पाकिस्तानी सांसद को पाकिस्तानी सांसद किस तरह कह रहे हैं कि जो लड़ा के पाकिस्तान से गए किस तरह से वहां तालिबान की मदद कर रहे हैं अफगानिस्तानी सेना के खिलाफ लड़ रहे हैं वही उनके जनाजे पाकिस्तान में आ रहे हैं और वजीर पुंट पलिंगयालनामा के सार्क इसका है आप ही के सांसतट आपी के अपने नेता का जो कह रहे है कि और रेहा है यह और पीटीम के यह की नहीं नहीं है दूसरा जेल में पड़े हुए और और इनकी जो स्टेटमेंट होगी हम इसको पहले ही आप व्माइण की कहते हैं मोसुन दावड वास्था वहांली मैनेट जब गानी सदर की तकरीब हुई थी इसको बुलाया गया था यह कोई पहली बार नहीं है जब आप अपने ही लोगोंको डिसोन कर रहें मेजर जेनरे जीडी बक्षी सर आपको बेटर बताएंगे कि जंग में भी आप हमेशा यही करते हैं अपने प्रिजनर्ज ऑब वार को अपना नहीं मानते यह आपकी पहली बार नहीं है कि आपने डिसॉन किया अपने नेता को डिसॉन कर दिया इस बार आपने मेरी बात सुनिए मेरी बात सुनिए गफारी साब इन्होंने जो जनाजों की बात कही वो गलत है गफारी साब चलिए यह जूटे है यह जूटे है यह आपके अपने नहीं है यह अपने नहीं आपके यह जूटे है मैंने मान लिया वो तस्वीरे जो आपके अपने लोग गर्फारी साने सिर्प बड़न टेल इंटेनल टेलविजन पर आप डिसोन कर दीजे के तस्वीर हैं। के जंडे लिए ये पाकिस्तान नहीं है बोलिए सर नहीं है पाकिस्तान है और पींद्धव के जंडे लिए लड़ा के घूम रहे हैं और आपकी सरकार कुछ नहीं कह исo कर दीजे लोगों को भी डिसोन कर दीजे एक मिनट जीडी बक्षी सर अचा अब साब एक मिनट डिबेट चल रही है प्लीज चलाइए मत अचा थैंक यू बात ऐसी है अगर आप तालिबान की जो है हिस्टरी में जाके ये साथ देखें दूसरों को बात करने दीजे डिबेट चल रही है तबीज दिखाईए आप को यहां नहीं बोलाएगा सिया चीखे मारने के लिए ठीक है एक मिने वो तो अभी कुछ भी नहीं बोले हैं गफारी साब थैंक यू एक सेकेंड गफारी साब आपने अपने कम से कम मुल्क को उन कर लिया मैं हाँ चीखने चलाने नहीं गफारी साब और समाथ साब को लिए बोले जीडी बख्षी सार देखे मैं कहना ये चाहता हूँ कि तालिबान को खड़ा किया था मेजर जेनरल नासिरूला बाबर पाकिस्तान आर्मी उसके बाद से आएसाई ने इसको आर्ममेंट देनी शुरू की हत्यार असला दिया और जब पहली बार ये तालिबान को काबुल में पहुचाने के लिए गए 11,000 पाकिस्तान की फाज साथ गई थी 11,000 पाकिस्तान के फाजी जो सिवल ड्रेस में टैंक चला रहे थे तोपें चला रहे थे और इनकी एर फोर्स उपर से कवर दे रही थी जब मुला उमार के टाइम ने अमेरिका पे हमला किया तो अमेरिका ने साफ रिचर्ड आर्मिटेज ने आके बोला या तो आप हमारे साथ हैं या आप हमारे बर खिलाव हैं ठंडे पसी ने छूट गए थे परवेज मुशर्रफ साब के उन्होंने मुहलत मांगी कि मैं बाई एर अपने ट्रूप्स व रिचर्ड बजाने जा रहे ठीक है साब ये ये आप हमको मत बताईए आप मत समझेए कि दूसरे कोई जानते नहीं या अंधे हैं दुनिया अंधी नहीं है सब जानते हैं पागिस्तान के हत्कंडे क्या है किस तरह आपके अफगानिस्तान में तबाही का मनजर फिलायए आपके फाइटर जो की पुली जो की सिवल ड्रेस में जाके ऑपरेट कर रहे हैं इस बार भी कल अफगान के सदर ने आपके ऊपर इल्जाम लगाया है कि दस हजार टेर्रिस्ट ट्रेंड जो आपके लश्करे टोवा हरकतुल जिहाद इसलामी वगारे के वह आपने भेजे हैं लडने के लिए अफगानिस्तान में तालिबान की तरफ से और ये भी इल्जाम वाइस प्रेजिनेंट ने लगाया है अफगानिस्तान के कि आपकी एर फॉर्स ने धमकी दी कि अगर वो जो की पोस्ट पकड़ा है पाकिस्तान के बॉर्डर पे उसमें से तालिबान पे जव करकार को ओवर्ठो करने वाले आप दूसरे मुलकों में दखलंदाजी करने वाले किसने ठेका दिया है आपको सारी दुनिया में दखलंदाजी करने का अफगानिस्तान में दखलंदाजी करने का देखे आपको जरूरत से ज़्यादा वहाँ पे अपने और देशों को तंग अगर आपने किया तो आपको लेने के देने पड़ सकते हैं मैं आपको बता रहा हूं कि फौजी मानों में हिंदुस्तान की फौज को अफगानिस्तान जाने की भी जरूरत नहीं आपका Eastern Front हमारे से लगता है और अगर आप जरूरत से ज़्यादा छेड़खानी करोगे अफग की सरकार का लीगली इलेक्टिड सरकार का तखता पलटने की कोशिश करोगे और वहाँ पे धरिंदे भेजोगे टेरिस्ट टेरिस्ट कैम्प खोलोगे जो की हिंदुस्तान पे चोट कर सकते हैं आपको लेने के देने पड़ जाएंगे यह वो हिंदुस्तान नहीं है जो पाकिस्तान किया है वरना मुझे लग रहा था कि देश को भी डिसोर्ण कर देंगे वो, खेर ये तस्वीरे तो सर緩 अपने आप में गवाही दे रही है, बॉर्डर तो आपने सील किया था या फिर आप ये कह रहे हैं कि ये तालिबान, तालिबान के लड़ाके यहाँ पर आम का तरह निक की है कि हम ने तलिवान खड़ा नीं किये हमने तलिवान को तथ पोर्ड हम कर रहे थे जब आप इंडिया वह बूइंड ज्लिवस्ट को सपोर्ड कर रहा था अगर हम्हाइज सामशूल आपके सपोर्ट के में बावजूद कामयाब नहीं हो सका तो इसमें हमारा क्या कसूर है हमारी मध्र से तालिमाद कामयाब हो Go हम स्टेबल ओगे हमारा वाटर स्टेबल होग गया दूसरी मात रही चो तालिमाद के यह जो आप अपोटेजित दिखा रही होगी हमने तो तालेबाद को कभी देशन रिजान नी का आज आपको मसला यह हो रहा है कि तालेबाद जो है ना वह आपको देशन कर लग रहे या आपको जब बीस साल पहले आपने रिजीम केंज की बीस साल आप लड़ते रहें वहाँ अब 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 अलक्टेट गॉर्णमन तो कहने का मसला है कि हम तालेबाद नहीं रहा रहें ने ने सर समच साब याकूब साब मेरी बात सुरिए आप ये कह रहें तालिबान से दोस्तिकर हमारा बॉर्डर स्टेबल हो गया तो हम क्यों ना करें यानि मैं ये भी मानू के आज अगर आपको लगता है कि तालिबान क मदद मिलेगी तो आप अफगान सेना को टार्गेट करेंगे सर आप तालिबान को टार्गेट नहीं करेंगे और वहां से तस्वीरे आपके आपके अपने नेता भी यही बात कह रहे हैं मैं शेख रशीद का बयान सुनाओंगी अभी थोड़ी देर में सर शेख रशीद उन्हें तो डिसोन नहीं कर पाएंगे अशूख जी उन्हें तो ये डिसोन नहीं करेंगे ये केवल अफगानिस्तान के राश्पती ने कल नहीं बोला है केवल अफगानिस्तान के उपर राश्पती नहीं बोला है आप देखें जब डॉनल्ड ट्रम्प थे अमरीका के राश्पती तो उन्होंने क्या कहा था उन्होंने कहा था जो उनकी 2018 की जो पहली जनवरी की ट्वीट थी सुचिता जी उन्होंने कहा था जो हम पिछले 18 साल से जो सहायता कर रहे हैं पाकिस्तान को इनको 34 बिलियन डॉलर दिया है आतंकियों को पकड़ने के लिए आतंक पाद के विरुद काम करने के लिए और ये समझते हैं जो हमारी लीडर्शिप है ये बेवकुफ है हमको बेवकुफ बनाती जा रही है और हमसे पैसा किने लेती है और जो आतंकियों को सहायता करती है उन्हें को सेफ हीबल्स देती है तो देखिए ये केवल अफगानिस्तान के राश्पार रुप राश्पारी बोड़े है ये पूरी दुनिया जानती है पूरी दुनिया को ये बालब है जो जो तालिबान को सहायता दी जा रही है जो उनको आतंकी ये, क्योंकि देखिये, तालिबान की अपनी क्या कोई factory है, उनके पास अबने जो असलह हैं, उनके पास जो missiles हैं, उनके पास ये जो सभी, सारे sophisticated arms equipment हैं, क्या अपनी factory चलाते हैं, कहीं पर व्यापार आते हैं, पेसा कहां से आता है, सारा पेसा वहीं से पाकिस्तान से उनको दि बयान सुना देती हूं शेख रशीद का वो बयान जिनने ना तो गफारी साब डिसोन करेंगे ना याकूब साब एक बार सुन लीजिए दिनेश जी आप भी करनल दिनेश नेन आप भी सुनिए शेख रशीद कैसे इस दालिबान को जस्टिफाइ कर रहे हैं जिसको अच्छा बता रहे हैं उसी की तो मदद की जाएगी सुनिया एक बार एक निया तालबान जनम देब पा चुका है और ये वो तालबान नहीं हैं जो गन से फैसला कर रहा था और इन से मामलात तै करना और मजाकरात करना ये ना सिरफ पाकिस्तान की जरूरत है बलके सारे खिते की जरूरत है अब करनल दिनेश नेन और गफारी साब को लिजे गफारी साब शेख रशीद को पैचानते हैं या इन्हें भी नहीं पैचानेंगे ये डिसोन कर दूँ इन्हें कौन है भी यह नही है पता शायद आपको गफारी साब बिलकुल ओन करता हूँ उनकी बात को भी ओन करते हूंगे जो गन जो गन नहीं ऊठाएगा उसकी है बात मानेगे और सुनेगे सर तो यह तालिबान क्या भीना गन उठाए काम कर रहा है ये तालिबान बिना बंदूक उठाए काम कर रहा है नहीं नहीं सर ये तालिबान मुझे बहले बता दीजे ये शांती दूथ है ये ना गन उठाते हैं ना कोड़े मारते हैं ना पत्थर बरसाते हैं ये वो तालिबान है अरे सर क्या गफारी साहब आपके नेता कह रहे है गुड तालिबान जो गन ना उठा ये कौन से तालिबान है तस्वीरे तो दिखा दीजे ज़रा वो गोलिया बरसाते और कोड़े बरसाते तालिबान की तस्वीरे दिखाईए इने ये वो ही तालबान है जिसकी अमरीका ने सुनी जिसको अमरीका मान कर भाग रहा है अमरीका ने सुनी अमरीका ने सुनी इनकी अमरीका ने सुनी ये कह रहा है अफगानिस्तान के अंदर अफगानिस्तान के अंदर अफगानी मुस्ताय कम हो एक सके नियुक्व भाग रहे हैं जी डिभा आपक को क्या मसले है अब आपको क्या मसले हैं पाकिस्टान जाने ऐप जानिस्तान हमारा इंटर्णल इशू है इंटर्नल ओपी रहे हैं आपके सुन लीजे आपको बताते हैं तकरीर नहीं है यहां बोले है देखे अफगानिस्तान एक आजाद मुल्क है आपको कोई ठेका किसी ने नहीं दिया कि वहाँ कौन राज करेगा कि नहीं करेगा ये आपका ठेका नहीं है ठीके साथ, अफगानिस्तान के लोग जो चाहेंगे वही वहाँ पे होगा आप तालिबान के जरिये तालिबान की ड्रेस में अपने फौजी भेज़ के अपने टेरिरिस्ट भेज़ के अगर वहां की सरकार का तखता पलट करने की कोशिश करेंगे ये गैर कानूनी कदम होगा आपको इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी क्योंकि आप वहां टेरिरिस्ट का बेस बनाना चाहते हैं जैसे पहले तालिबान के टाइम पहले राज में वहां पे कितने सारे कैम्प थे कि वहां पे रॉबर्ट गेट्स ने कहा ता C.I.A के डारेक्टर ने कि 45 प्रतिशत जो भी टेरिरिस्ट फाइट कर रहे हैं जमू कश्मीर में वो या तो अफगान है या वो वहां अफगानिस्तान में ट्रेडिंग लेके आएं भारत मिलकुल मजूर नहीं करेगा कि आप अफगानिस्तान को एक टेरिरिस्तान बनाएं वहां पे कैम्पें खोलें वहां पे गदर पहलाएं अपनी जो है आपकी सियासत के लिए आपकी सियासत की चालों के लिए आप अफगानिस्तान के लोगों की लाशे बिचा दे जो आप हर आए दिन आप हर दस साल के बाद करते हैं खुना खचर अफगानिस्तान के लोगों का जितनी जहमत जितनी किलत आपने वहां के लोगों को पहुँचाई है शायद ही किसी और देश ने दूसरे देश में ये किया है अपने हकूख अपने जो है रोटियां सेकने के लिए जो दुखदर्द आपने अफगानिस्तान के लोगों को दिया है ये आपको उनकी आ लगेगी आपको महगा पड़ेगा अफगानिस्तान में लड़ने की जरूरत है आपका पॉरडर सीथे हमसे लगता है उम अपपे भारी दवाव डाल सकते है और जो ये बात कर रहे हैं कि ये इंटरनल मैटर है सर अफगानिस्तान के राष्टर्पती भारत से मदद मांग रहे हैं internal matter है उनके राश्ट्रुपती जा जाकर दूसरे देशों से कह रहा है पाकिस्तान हमारे मामलों में दखल अंदाजी कर रहा है तालिबान भेज रहा है लड़ाके भेज रहा है ये इनका internal matter है लेकिन अफगानिस्तान में किस तरह से लड़ाके तयार हो रहा है अफगानिस्तान की elite forces के पहले मैं आपको मिज़र दिखाऊंगी ये अफगानिस्तान की elite forces है जो वहाँ पर तयार हो रही है और उनकी तयारी किस तरह से दिखाती है कि पाकिस्तान के लड़ाकों को लड़ाकों से लड़ने के लिए जो तालिबान भेज रहा है पाकिस्तान अफगानिस्तान में उनसे लड़ने के लिए ये अलीट फोर्सिस तयार हो रही है मैं इन अलीट फोर्स के बारे में आपको बताऊंगी भी कि अफगान की अफगान फोर्स किस तरह से तयार हो रही है क्योंकि उनके अस्तित्व पर खत्रा है ये केताय खास कहलाती है वहां की अफगानिस्तान एलीट फोर्स और ये अफगानिस्तान एलीट फोर्स खतरनाक उपरेशन को अंजाम देने की ताकत रखती है ये किस तरह से खुखार तालिबान को काउंटर करने की ताकत रखती है और कैसे इनके लड़ाके पूरे अफगान पाकिस्तान में भेजे गए हैं जिससे ये खुखार तालिबान को काउंटर कर सके साथी उस तालिबान को जिसकी मदद पाकिस्तान कर रहा है उसे काउंटर कर सके 150 रडाकों का जथा अफगानिस्तान में तेनाथ किया गया है और बार बार अफगानिस्तान सरकार कह रही है कि पाकिस्तान मदद कर रहा है एर फोर्स पाकिस्तान की एर फोर्स कालिबान की मदद कर रही है और अफगानिस्तान एर फोर्स को किस तरह से ख़देड रही है उसकी भी तस्वीरे मैं आपको दिखा रही हूँ मैं सीधे मैं सीधे जा रही हूँ मैं सीधे जा रही हूँ करनल न मैं इनके पास करनल नेन आपस संपर्ख थोड़ा तूट गया था मैं आपस यह जिस तरह की तस्वीरे सामने आ रहे हैं यह बार-बार कहते हैं कि हमारा इंटर्नल मामला है मतलब आप वहाँ पर आतंक भेजते रहा है हाँ बदल गया है तालिबान तालिबान अफगान तालिबान है तालिबान हकानी गुरूप है तालिबान टीटीपी है तहरी के तालिबान पाकिस्तान और 1929 के अंदर जब दोरन लाइन बनी थी तो अफगानिस्तान के राजा ने पस्तून एरिया को पाकिस्तान का नहीं माना था अंग्रेजों को आज भी उस इलाके के अंदर खेबर फक्तूनवा और जितना भी एच्छेत्र है आपका वदिरिस्तान का ये टीटीपी अपना मानती है टीटीपी ने अपना डायरा ब्लुचिस्तान की बी अले आर्मी के साथ आइसिस के ग्रूप के साथ बना लिया है अ इंदुस्तान से टूटा हुआ तालिबान पाकिस्तान है लेकिन इनका जो इसलाम है वो अफगान तालिबान के इसलाम से बिलकुल अलग है अफगान तालिबान का इसलाम है औरते भरभार नहीं निकल चकती औरते जो डाड़ी बढ़ानी पड़ेगी जितनी भी औरते तब बोलोगे तालीबान आपका है तब बोलोगे तालीबान आपका है क्यों में वेकूब बन रहे हो तस्वीरे दिखा भी रही हूँ किस तरह से महिलाओं को पर्मिट लेके जाने की जाने की बात है वो घर से निकल नहीं सकती है आपको लगता है यही कानून आपके आभी हो आप अपने देश की मैलाओं को भी यह कहेंगे कि ये खुंखार चेहरा हमारे देश में भी हो क्योंकि हम तो उनके साथ ख़णे तेके मैं ये करनल साम पर पूरी ये स्पीछ कर दिया बड़ी जजबाद में आगे हूँ और उनका वुसा समझ करता हूँ तो कि जारी बाते हैं जब उम्धें तूटी हैं तो फिर इन्सान गुता टोता है बात ये कि या वो तालिवान है शेख रशीब जिनकी बात करें जिनसे रड़ी अगेज कर रहा है आपकी निया डे cordialी बेक चैनल पे अगेज कर रहा है ये वो तान करते हैं अजिन कान भी बीèseिड नीसमें आप ने 2019 में चीन के पास सोड़े काफ आप मस्कोर के पास Déल भीड़े बहुआ की बार परने की दोहा के अंदर आप ने पूरा दूसरा सेस्ट देने की कोशिश दिया कि यह डिप्लोमेंसी भी करेंगे तो अगजब आप उनके पर लेके आ रहे हैं तो अफ़कानिस तो इसे बात क्यों ना करें एक मैं प्रिंसिबल पूच रही हूँ आपकी सरकार तालिबान के साथ है या फिर आप अफ़गानिस्तान सरकार के साथ है जो इन पर काबू पाने के लिए दिन रात मेनत कर रहे हैं कोशिश कर रहे हैं तो आप की सोच क्या होगी हमारी सोच क्या होगी आप क्या सोचेगी उनके बारे में क्या सब्सक्राइब कर रहे हैं कि आप अफगान फोर्स के साथ हैं आपके प्रधान मंत्री बाहर जाकर ताशकेन में कहते हैं कि हम तो सपोर्ट कर रहे हैं हम तो खुद भुक्त भोगी हैं हमारे यहां देखिए कितना आतंग फैला है लेकिन आप यह बोलने को तैयार नहीं आपका इस्लामाबाद ले लेंगे तो हम उन्हें लेजिटिमिसी दे तो मैं उनको लेजिटिमिसी दू हिंदूस्तान उंसे बात करें आपकी सरकार से बात न करें आप यह कह रहें लेंगे है तु ताले बाम टेररिस्ट नहीं हैं पाकिस्तान देीरा तो खोल कऱिये तो घुल कर रहे तो आ क्रीम बांड मेन कहने से या गफारी साहब या इनके कहने से नहीं बनता है कोई आतंकवादी या नहीं तो हजार एक में तालेपान को युनाइटिड नेशन्स ने उनके आर्टिकल वान टू सिक्स सेवन में इनको आतंकी करार गुशिद किया है अभी जो उनकी वो मांग है अफगानिस्तान की सरकार से जो भाइ हमें उनकी वो जो लिस्ट है युनाइटिड नेशन्स की लिस्ट है जिसने हमको आतंकी मताया गया है उस लिस्स से हमको प्लीज निकलवा दीजिएगा वो जो उन्होंने उन से गुजार इस किया हमको तीन महीने की पहसी सपार कर दीजिए कि बात नहीं है तालिडवान तो पाकिस्तान के आगोश पे बैठा थे और जो उनको है सहायता देनी है जिसे मैंने पहले की पताया तो सभी सहायता उनको देते हैं हमारे जो विदेश मंतरी हैं जो वो मौस्तों में गए थे अभी उन्होंने कहा जो अगर सत्ता ली जाएगी क जो डेमोक्राटिक सरकार है उसके साथ खड़े हैं यहां तक कि जल्माई खलीजाद जो कि उसके रेप्रेसेंटिटिव है उन्होंने भी कहा है जो अगर फोर्स से कुछ लिया गया है वहां पर काबूल के उपर अधिकार किया गया है तो उसको हम मानिता नहीं देंगे सर देखें सीदी सी बात देखें यहां पर पाकिस्तान के जो गवर्निक बात आखरी बात वो है 1996 से लेकर 2001 तक तालिबान की वहां पर काबूल में क्या महारत ने उसको मानिता दी क्या दुनिया ने उसको मानिता दी अब मैं सीदी सीपात पूछ रही हूँ यहां पर इनको तालिबान टेरिस नजर नहीं आते है जीडी बख्षी सर गफारी साहब को याकूब साब को टेरिस नहीं नजर आते हैं वो पीस लवर्स हैं वो शांती दूत हैं उनकी बंदूकों से फूल जड़ते हैं जीडी बख लावर, इंटीरियर मिनिस्टर और पाकिस्तान ने तालिबान को खड़ा किया था, ये इजहार इन्होंने खुद इंडियन टेलिविजिन पे किया है, कौन नहीं जानता कि ये ISI की खपत है, कौन नहीं जानता कि ISI ने इसको हथियार दिये, असला दिया, सारा ड्रग का कारोबार पाकिस्तान के जर्नेल अपनी फैक्टरियां खोल के बैटे हैं, ये वहाँ से सारा अफीम गांजा इस तरह बेचते हैं, और ये सारा ड्रग में परिवर्तित होके, ये ड्रग का जो इनका व्यापार है वो चलाते, ठीक है साहब, दुनिया भर के अफजा किया था और मजारे शरीफ को पकड़ने की कोशिश कर रहे थे, दब पाकिस्तान की फौज के टैंक, पाकिस्तान की फौज की तोप खाना, अफगानिस्तान में उपने जब इनके नेता कहेंगे कि ये बुड तालिबान है, ये बंदूकों से बात नहीं कर रहे हैं, जब यहाँ पर प्रवक्ता कहेंगे कि ये तो टेर्रिस नहीं है, तो फिर क्या समझा जाए, सबसे बड़ी बात यही है कि अगर उनको टेर्रिस नहीं लगते हैं, उने तो शांती दूत लगते हैं, तो फिर ये जो कुखार चेरा है, ये तो सामान यहीं लगेगा, मेरे पा हारत में तैसा में ता, बबो देने वाँ